हेलो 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 दोस्तों, मैं हूँ रिमित और आज मैं अनकैनी के एपिसोड टू को लेकर आ गई हूँ। तो चलिए देखते हैं कि आज हमारे काउंटर्स क्या करने वाले हैं। जुनहुई के डैड की गैंग को पुलिस पकड़ ले जाती है और काउंटर्स जुनहुई और उसकी मॉम को घर ले आते हैं। मिसेस चू को जुनहुई की चिंता होती है क्योंकि उसके ऊपर बहुत बुरा असर पड़ा था। इसके बाद हम सोमुन को देखते हैं जो अपने स्कूल फ्रेंड से मिलने जाता है और उसके फ्रेंड में लड़ाई होने लगती है। तब सोमुन उनका हाथ पकड़कर उन्हें रोकने की कोशिश करता है और और तभी वो उनकी मेमोरी पढ़ता है, जिससे सोमुन को पता लगता है कि उसके फ्रेंड उसे बताए बिना एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और ये जान के उसे शौक लगता है। पुलिस उन गैंग वालों को पकड़कर पुलिस स्टेशन ले जाती है और, और वहाँ मोतक के कोलीग को शौक लगता है कि आखिर मोतक क्रिमिनल को कैसे पकड़ लेता है, मोतक को पता कैसे होता है कि क्रिमिनल कहाँ होगा। जिसके बाद हम मोतक और बाकी काउंटर्स को noodle shop पे आता देखते हैं। जब मोतक अपनी साइकोकिनेसिस की पावर से खाने की चीज को तोड़ने की कोशिश करता है पर वो ऐसा कर नहीं पाता और यहाँ मिसेस चू को मीजिन की चिंता होती है। अब हम एक नए कैरेक्टर को देखते हैं जिसका नाम जियोक था, जो गाय की देखभाल किया करता था और वो एक गाय को बता रहा था कि आज उसकी ब्लाइंड डेट है और इसके लिए वो बहुत खुश था। पर जियोक जब डेट पर जाता है तो जियोक की डेट उसे देखकर शॉक हो जाती है क्योंकि वो एक लल्लू सा लड़का लग रहा था और उसे वो पसंद नहीं था। और अब उस लड़की को जियोक के साथ डेट पर जाना पड़ता है। जियोक उस लड़की से गाय और उसके गोबर के बारे में ही बात करे जा रहा था, जो कि उस लड़की को बिल्कुल पसंद नहीं आता और वो वॉशरूम जाने के बहाने बाहर चली जाती है। लेकिन वो अपना फ़ोन वहीं छोड़ गई थी और उसे देने के लिए जियोक जब बाहर जाता है तो एक ट्रक उस लड़की को टक्कर मारने वाला था, लेकिन तभी जियोक उस लड़की को धक्का देकर खुद उस ट्रक के सामने आ जाता है और वो ट्रक उसे टक्कर मार देती है। और वहीं हम मोतक को देखते हैं जिसने ये देख लिया था और वो जियो को हॉस्पिटल ले जाता है। जियो की जिंदगी खतरे में थी, वो कोमा में था। यहाँ हम जियो के डैड को भी देखते हैं जो अपने बेटे को देख के काफी दुखी थे। और अब यहाँ मोतक सोचता है कि जियोक ने एक लड़की की जान बचाने के लिए खुद की जान खतरे में डाल दी और वो एक अच्छा काउंटर बन सकता है। अब जियोक की स्पिरिट खुद को एक जगह पाती है, तभी जियोक को वहाँ वीगन दिखती है। अब वीगन उसे बताती है कि वो कोमा में है और वो मर सकता है, पर जियोक काउंटर बन जाए तो वीगन उसे कोमा से निकाल लेगी। तभी वीगन यांग का दरवाजा खोल देती है जो जियोक को एक जादू जैसा लगता है और वीगन और जियोक यांग चले जाते हैं। वीगन जियोक से कहती है कि उसे काउंटर बन के ईविल स्पिरिट को पकड़ना है और यही उसका काम होगा। लेकिन जियोक जानना चाहता था कि आखिर वीगन उसे काउंटर क्यों बनाना चाहती है, वो तो ठीक से दौड़ भी नहीं सकता। यहाँ वीगन उसे बताती है कि काउंटर बनने के बाद जियोक की जान को खतरा हो सकता है, लेकिन जो चीज़ काउंटर बनने के लिए चाहिए वो यही है कि दूसरों की जान बचाने के लिए अपनी जान खतरे में डाल देना, जैसा कि जियोक ने उस लड़की को बचाने के लिए किया था। और यहाँ जियोक वीगन से पूछता है कि क्या काउंटर बनने के बाद वो अपने डैड से मिल पाएगा और उसका एक ग्रुप भी है।
और उसकी गायों का ख्याल भी उसे ही रखना पड़ता है। अगले सीन में कोर्ट दिखाया जाता है जहां प्रॉपर्टी फ्रॉड केस की सुनवाई हो रही थी और वहां उस कंपनी में काम करने वाला एक आदमी सियोंग था जिस पे ये केस चल रहा था। हम मिंजिन को भी वहीं देखते हैं। मिजिन को याद था कि उसने सियोंग से अपने पैसे वापस मांगे थे और यहाँ दोस्तों सियोंग को दो साल की सज़ा होती है। ये सुन के लोगों को अच्छा नहीं लगता क्योंकि उनके हिसाब से सियोंग को उम्र कैद या फिर फांसी होनी चाहिए थी। अब प्रेस से बचने के लिए सियोंग एक आदमी को अपने ही जैसे कपड़े पहनाकर मेन गेट से निकलवा देता है और उस आदमी का चेहरा ढका हुआ था, लेकिन लोगों को पता चल जाता है कि वो सियोंग नहीं है और सियोंग अपने आदमियों को लेके दूसरे दरवाजे से लिफ्ट में चला जाता है और इसी लिफ्ट में हम उन्हीं तीन इविल स्पिरिट्स को देखते हैं, क्वांग, गैली और वोंग। क्वांग को देखकर सियोंग डर जाता है। अब क्वांग उससे अपने पैसे मांगता है जिस पे सियोंग उसे बताता है कि वो पैसे ली के पास थे जो उस कंपनी का चेयरमैन था और वो मर चुका था और क्वांग उस फ्रॉड के बाद अचानक गायब हो गया था। सियोंग को लगा था कि वो मर चुका है, लेकिन क्वांग को वापस देख के वो सदमे में है। अब क्वांग उसे मारने लगता है। तब सियोंग उसे बताता है कि पैसे कहीं और हैं, लेकिन उसे नहीं पता कि कहाँ। तभी क्वांग अपनी पावर से सियोंग का हाथ उसकी गर्दन पर रखवा देता है और वो अपना ही गला दबाने लगता है। क्वांग उसे हवा में उठा के पटक देता है, जिसके बाद गली उसे मारने की कोशिश करती है और सियोंग बेहोश हो जाता है। तभी लिफ्ट खुलती है और वहाँ मीजिन आ जाती है जिसने इन तीनों को देख लिया था। वोंग मिंजिन को लिफ्ट में खींच लेता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि फ्रॉड केस में जिन लोगों का पैसा डूबा था उनमें से एक आदमी खुद को आग लगाने लगता है क्योंकि वो सियोंग को हुई सजा से खुश नहीं था। तभी वहाँ मिस्टर मा आ जाते हैं और वो उस आदमी को रोकते हैं, लेकिन वो आदमी अपने पे आग लगा लेता है। उस आदमी को चोट आ गई थी और मिस्टर मा उस आदमी को हॉस्पिटल भेज देते हैं। तभी मिस्टर मा के साथ काम करने वाला एक आदमी मिस्टर मा को हॉस्पिटल जाने के लिए कहता है और ये मिस्टर मा के लिए एक बहुत बड़ा शौक था। जब मिस्टर मा हॉस्पिटल जाते हैं तो उन्हें पता लगता है कि मिंजिन बेहोश है और उसका बच्चा मर चुका था। यहाँ मिस्टर मा को पता चलता है कि सियोंग भी मिंजिन के साथ हॉस्पिटल में आया था और सियोंग ने खुद को मारने की कोशिश की थी, लेकिन वो बेहोश है। जिसके बाद मिस्टर मा मिंजिन के पास जाते हैं, तभी मिंजिन की हालत बिगड़ने लगती है। मिस्टर मा डॉक्टर को बुलाता है, तभी वहाँ सोमुन और हाना आ जाते हैं, लेकिन मीजिन जिंदा नहीं रह पाती और उसकी मौत हो जाती है। काउंटर्स मीजिन के मरने से दुखी थे। यहाँ हम देखते हैं कि मिस्टर मा सियोंग के बारे में पूछते हैं और मिस्टर मा को पता चलता है कि वो जिंदा है। ये जान के मिस्टर मा दुखी हो जाते हैं क्योंकि सियोंग जिंदा था लेकिन मिंजिन मर चुकी थी। कोआंग, गैली और वोंग को उनके पैसे के बारे में पता चल गया था।
यहाँ वोंग गैली से पूछता है कि क्या उसने सियोंग की याददाश्त मिटाई या नहीं, जिस पे गैली उससे सवाल पूछती है कि क्या वोंग को पता है कि वो पहली बार कब मिले थे, जिससे वोंग को पता लगता है कि गैली ने उसकी याददाश्त भी मिटा दी थी क्योंकि वो अपनी पावर को टेस्ट करना चाहती थी। अब क्वांग और बाकी की ईविल स्पिरिट टेरिटरी खुली देखते हैं और तब क्वांग को याद आता है कि जब उसने पानी को हवा में उड़ाया था तब एक ऐसी टेरिटरी खुली थी। यहाँ गली कहती है कि उसे भी वो टेरिटरी चाहिए क्योंकि वो उन्हें और पावर दे सकती है। इधर वीगन जंगकुक से कहती है कि उन्हें नया काउंटर मिल गया है, पर जंगकुक जियोक से खुश नहीं था क्योंकि जियोक कमजोर था और जंगकुक जियोक को अपना काउंटर नहीं बनाना चाहता था। लेकिन वीगन कहती है कि जंगकुक ने जियोक को अपना काउंटर नहीं बनाया तो जंगकुक को वहां से जाना होगा, इसीलिए वो तैयार हो जाता है और अब वो जियोक को पावर देने जाता है और वो जियोक को ऊपर से नीचे फेंक देता है। जियोक आसमान से गिरता हुआ सीधे हॉस्पिटल पहुंचता है और उसकी आंख खुलती है जब हम उसके कर्ली बालों को खड़ा हुआ देखते हैं और जियोक कोमा से उठ गया था, यानी कि अब वो काउंटर बन चुका था। यहाँ जियोक को मोतक मिलता है। मोतक वहीं रूम में बैठा था और यहाँ जियोक मोतक से पहली बार मिलता है। मोतक जियोक को बाकी के काउंटर से मिलवाने noodle shop में लाता है, जहाँ जियोक सबसे मिलता है और वो फोटो क्लिक करते हैं, जैसा कि उन्होंने सोमोन के टाइम पे किया था जब वो नया काउंटर बना था। तब जियोक हाना के कंधे पे हाथ रखता है और हाना जियोक को दूर फेंक देती है और अब शुरू होती है जियोक की ट्रेनिंग। जियोक को सोमोन, मोतक और हाना ट्रेन करने की कोशिश करते हैं, पर जियोक को चोट लग जाती है क्योंकि अभी वो बहुत कमजोर था। तभी हाना एक ईविल स्पिरिट को सेंस करती है और ये बात वो बाकी के काउंटर्स को बताती है और सारे काउंटर्स जियोक को छोड़कर उस ईविल स्पिरिट को पकड़ने निकल जाते हैं और वो ईविल स्पिरिट वोंग ही था जो एक आदमी को मार रहा था। हाना और बाकी काउंटर्स टेरिटरी खोलकर उस ईविल स्पिरिट को ढूंढने लगते हैं। जब मिसेस चू को वो आदमी मिलता है जिसे वोंग ने बुरी तरह मारा था, वोंग ने उस आदमी की हड्डी तोड़ दी थी और मिसेस चू उसे हील करती हैं। तभी हाना को वोंग दिखता है और हाना और वोंग में लड़ाई हो जाती है। वोंग हाना को दूर फेंक देता है पर मोतक हाना को बचा लेता है, जिसके बाद वोंग और मोतक में भी लड़ाई हो जाती है और वो मोतक को भी मारता है। और तभी वहाँ हमारा हीरो सोमुन आता है और वो वोंग को बुरी तरह मारता है। सोमुन के आगे वोंग की पावर्स कमजोर थी और वो उससे नहीं लड़ पाता और ये सब क्वांग और गैली दूर बैठ के देख रहे थे। सोमुन कहता है कि हवंग, गैली और वोंग अब उनकी टेरिटरी से दूर रहेंगे, जिससे वो उन्हें पकड़ न लें। हाना बताती है कि उसे वोंग की मेमोरी में मीजिन को देखा था और मीजिन अपनी जान बचाने के लिए हुआंग से कह रही थी। मिस चू कहती है कि हो सकता है कि उन्हें इविल स्पिरिट ने मीजिन को मारा हो। अब ये लोग सियोंग की मेमोरी पढ़ने हॉस्पिटल जाते हैं और सियोंग की मेमोरी ईविल स्पिरिट ने मिटा दी थी।
लेकिन हाना के पास पावर थी कि वो मिटाई हुई मेमोरी को पढ़ सकती है। अब हाना सियोंग की मेमोरी वापस स्टोर करके पढ़ती है, जब हाना को हुओंग गैली और वोंग देखते हैं जो सियोंग को मारने की कोशिश कर रहे थे और ये सब मिंजिन ने देख लिया था, इसीलिए हुओंग मिंजिन को मारने की कोशिश करता है। हुओंग ने अपनी साइकोकिनेसिस की पावर से सियोंग को खुद को मारने के लिए कहा था और सियोंग ने खुद को मारने की कोशिश की थी और इविल स्पिरिट ने ही मिंजिन को मारा था। हाना ये बात बाकी के काउंटर्स को बताती है और ये बात सुन के सोमन को गुस्सा आ जाता है और उसकी टेबल हिलने लगती है। मिसेस चू मोतक से पुलिस को अलर्ट पर रहने के लिए कहती हैं और कहती हैं कि उन्हें उन ईविल स्पिरिट्स को पकड़ना होगा। अगले सीन में हम उन्हीं तीन ईविल स्पिरिट्स को देखते हैं जहां वोंग अपनी टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने की कोशिश करता है। तभी हुआंग उस रेड टेरिटरी के बारे में बात करता है। हुआंग कहता है कि वो टेरिटरी सोमुन और बाकी काउंटर्स को उन तक लेके आई थी। अगले दिन सोमुन के फ्रेंड्स noodle शॉप आते हैं और वहाँ जुन हुई भी था। हम देखते हैं कि वहाँ वही टीचर्स उन बच्चों के साथ noodle शॉप पे आती है जिसे सोमुन और बाकी के काउंटर्स ने फर्स्ट एपिसोड में बचाया था। तभी वहाँ हुआंग की एंट्री होती है और बस ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है। तो दोस्तों ये था मेरा explanation uncanny counter season 2 के एपिसोड 2 को लेकर। उम्मीद करती हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। स्टे सेफ एंड बोरा है।